Hello EVERYONE and welcome back, myself Umar Tazkeer. Guys, आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं किस तरीके से हम लोग quora को यूज करके ऑर्गेनिकली लीड्स को जनरेट कर सकते हैं किसी बिजनेस के लिए। यहां पर जो हम लोगों ने एग्जांपल लिया है वो बेसिकली हम लोगों ने आईआईटी कोचिंग का एग्जांपल लिया है कि एक आईआईटी कोचिंग के लिए आप किस तरीके से लीड्स जनरेट कर सकते हो। वो आपकी कोचिंग हो सकती है या फिर आपके क्लाइंट की कोचिंग हो सकती है। तो कुछ लगभग अगर आप यहां पर देखो तो मेरे सामने अप्रॉक्सीमेटली 7 से 8 पॉइंट्स हैं, मैं इनको डिस्कस करूंगा आप लोगों से एक एक करके, और अगर आप इनको फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली आप एक बेहतर स्ट्रैटेजी बना पाएंगे quora के पॉइंट ऑफ व्यू से lead generation को ध्यान में रख के। सबसे पहली जो इंपॉर्टेंट चीज है वो quora प्रोफाइल से रिलेटेड है। देखिए, मैंने बहुत सारे लोगों को देखा हुआ है कि वो अपनी quora प्रोफाइल के ऊपर काम नहीं करते, मतलब जो बायो वगैरह है या प्रोफाइल का जो रिप्रेजेंटेशन है उसके ऊपर वो काम नहीं करते। सारी चीजें वहीं से शुरुआत होती है। आपको क्या ध्यान रखना है कि quora के ऊपर जो आप प्रोफाइल बना रहे हैं ना वो किसी रियल नेम से बनाएं, जेन्युइन लगे वो। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप मेरी प्रोफाइल के ऊपर जाएंगे, जैसे मैं अगर आपको यहां पर दिखाऊं, लेट से अगर आप मेरी प्रोफाइल के ऊपर यहां पर आते हैं तो यहां पर प्रॉपर नाम है, प्रॉपर यहां पर अगर आप देखो तो इमेज है, ठीक है। मैं क्या करता हूं वो इंफॉर्मेशन है प्रॉपर। यहां पर अगर आप देखेंगे तो बायो है, मेरे जो थोड़े से चले हुए क्वेश्चंस हैं, आंसर्स हैं, जिनके ऊपर मुझे थोड़ा सा ठीक ठाक रिस्पॉन्स मिला हुआ है, उसको मैंने यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। यहाँ पर मेरी अदर सोशल मीडिया प्रोफाइल्स, मेरी जो Website है, उन सारी चीजों के बारे में यहाँ पर मेंशन है। अगर मैं यहाँ पर अपने लैंडिंग पेज का यूआरएल देना चाहता वो भी मैं दे सकता था। तो quora पर लोग जब किसी भी क्वेश्चन का आंसर ढूंढने आते हैं तो वो ये एक्सपेक्ट करते हैं कि कोई ह्यूमन उनको जो है वो रिस्पॉन्स कर रहा है, तो वो ह्यूमन से कनेक्ट हो पाते हैं। तो आपको सबसे पहले इस चीज का ध्यान रखना है कि आपकी जो प्रोफाइल है ना वो रियल नेम से हो। मैंने देखा है बहुत सारे लोग रियल नेम से प्रोफाइल नहीं बनाते, अपने किसी फर्म के नाम से प्रोफाइल बना दिया। देखिए वहां पर आपके प्रोफाइल के सस्पेंड होने के भी बहुत ज़्यादा चांसेस बन जाते हैं। तो वो चीज़ आपको नहीं करनी, आपको प्रॉपर एक रियल नेम जो ह्यूमन नेम होता है उसके हिसाब से आपको अपनी प्रोफाइल जो है वो बनानी है। सेकंड जो हमारा पॉइंट है वो है, जैसे आप देख सकते हो, you can put your links of demo class, landing page in the bio, तक कि अगर कोई भी आपकी प्रोफाइल तक आता है ना तो बायो को जरूर देखेगा, और बायो को देखेगा तो देयर आर हाई चांसेस कि वो आपके लैंडिंग पेज के ऊपर जाए। तो लैंडिंग पेज के ऊपर आप ऑर्गेनिक ट्रैफिक जो है वो ड्राइव कर सकते हैं quora की हेल्प से, एंड फर्दर फिर वहां पर आप जो कन्वर्जन्स हैं वो भी आप अपने कर सकते हैं, लीड्स को जनरेट कर सकते हैं, right. Follow spaces that are actually relevant to your niche, this is very important. देखिए क्या होता है, जब आप अपना अकाउंट बना लेते हैं, फॉर एग्जांपल मैंने अपना अकाउंट बना लिया, उसके बाद अगर आप यहां पर जाएंगे, ये आपको जो दिख रहा है ना स्पेसेस वाला section, right, you have to go to this spaces वाला सेक्शन, फाइन। तो मैं आ जाता हूं एक बार के लिए स्पेसेस वाले सेक्शन के ऊपर, राइट, एंड यहां से हम क्लिक करेंगे सी ऑल स्पेसेस, फाइन। तो आप यहां पर देखो आपको कुछ स्पेसेस दिख रही हैं, तो आपको अपनी निश की जो स्पेसेस हैं उनको आपको फॉलो करना है। Spaces are very similar to the communities, the groups that we are having on Facebook. जैसे Facebook में ग्रुप्स होते हैं वैसे ही यहां पर स्पेसेस भी होती हैं। स्पेसेस के अंदर आपको लाइक माइंडेड लोग जो हैं वो मिल जाएंगे। तो space is kind of a community जहां एक जैसे लोग होते हैं, एक जैसे टॉपिक्स के ऊपर डिस्कशन करते हैं। तो अगर आप स्पेसेस को यहां पर सिंसियरली जो है वो सेलेक्ट करेंगे तो उसी के हिसाब से, उसी के बेसिस के रिकमेंडेशंस के ऊपर आपके पास जो है वो क्वेश्चंस आएंगे और आप उनके आंसर्स दे पाएंगे। तो आप अगर ये चाहते हैं कि आपके पास सेम टाइप के क्वेश्चंस आए जिस निश में हो आप, ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा उन क्वेश्चंस का आंसर दे पाएँ, और जब ज़्यादा से ज़्यादा आप उन क्वेश्चंस का आंसर देंगे तो जो लोग भी उन आंसर्स को पढ़ेंगे उससे कन्विंस होंगे। वहाँ पर अगर आपने लिंक वगैरह दे रखा है या लोग आपकी बायो तक जाएंगे, वहाँ पर फिर लिंक है, तो किसी ना किसी तरीके से इनडायरेक्टली लोगों को आप अपने लैंडिंग पेज के ऊपर या ऐसी जगह पर जहां से आप लीड्स को जनरेट कर सकते हैं वहां तक आराम से रिडायरेक्ट कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको यहाँ पर कुछ content in the form of answers जो है वो डालना पड़ेगा। बिना कंटेंट को तो नहीं होने वाला। आप ये सोचो कि कोई तरीका है, कोई बटन दबा के सीधे सीधे लीड्स आने लगेंगी, या मैं कोई आपको हैक बता दूं, एक कोई ऐसी चीज़ बता दूं जो वायरल हो जाए, आपके पास लीड्स आ जाए, वो ऐसा कोई भी तरीका नहीं है। बिजनेस को स्टैब्लिश करने के लिए स्पेशली जो हमारा ये ऑर्गेनिक प्लेटफॉर्म्स होते हैं इनके ऊपर आपके पास एक ही चारा है, वो है कंटेंट। अब कंटेंट की सक्सेस इस बात पर डिपेंड करती है कि आप कंटेंट को कितना रिसर्च करके वहां पर पुट कर रहे हैं, कंटेंट को कितने अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज करके आप वहां पर मेंशन कर रहे हैं, इन सारी चीजों के ऊपर डिपेंडेंट होता है। फाइन, तो यहां पर देखो मैंने लिखा हुआ है follow spaces that are actually relevant to your niche that will keep you in loop with relevant questions, keep following relevant questions, most followed questions and answer them. जैसे फॉर एग्जांपल मैंने जो एग्जांपल अभी लिया हुआ है वो आईआईटी का लिया हुआ था, राइट। तो फिर गो ओवर here और मैं यहां पर सर्च करता हूं how to select best coaching for IIT, ये मैं नॉर्मली यहां पर सेलेक्ट कर लेता हूं, ठीक है, सर्च करूंगा तो आप देखोगे बहुत सारे क्वेश्चंस आपको दिख रहे हैं। तो आप क्वेश्चन सेलेक्ट कर लो, आप चाहो तो स्पेसेस के ऊपर भी आप जा सकते हैं, तो उससे रिलेटेड जो स्पेसेस आपको देखने को मिलेंगी आईआईटी से रिलेटेड वो भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर आईआईटी कोचिंग डालता हूँ, राइट, सर्च आईआईटी कोचिंग, और यहाँ पर अगर आप देखेंगे स्पेसेस के ऊपर अगर आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे बहुत सारी स्पेसेस आपको यहाँ पर दिखेंगे। आप कोशिश करें इसमें ज़्यादा फॉलोअर्स हैं उसको आप फॉलो करें, फाइन। एंड उसके बाद उसके अंदर बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिनके बेसिस पे आप आंसर्स दे सकते हैं और वहां से आपको विजिबिलिटी मिल सकती है, आपके कंटेंट को विजिबिलिटी मिल सकती है। जो क्वेश्चन सर्च करने की बात थी वो ये थी, which is the best online education provider for IIT JEE preparation. तो इस टाइप से आप क्वेश्चन सर्च करेंगे। देन यहां पर आप देख रहे हैं कि बहुत सारे इसके आंसर्स हैं और 431 लोग इसको फॉलो करते हैं। So what you can do is आप यहां पर एक प्रॉपर क्राफ्टेड जो आपका आंसर है वो आप मेंशन कर दें। ऐसे हवा में आपको आंसर नहीं लिखना है, प्रॉपरली पहले उसको आपको क्राफ्ट करना है और उसके बाद आपको लिखना है, फाइन। तो यहाँ पर कुछ अपने स्टूडेंट्स के भी एक्सपीरियंसेस होंगे। उसके बाद अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर देखेंगे कि कोई ना कोई कोचिंग का रिप्रेजेंटेटिव या किसी किसी ना किसी कॉलेज का रिप्रेजेंटेटिव भी है, वो भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा अपने आंसर्स देता हुआ, फाइन। जैसे हो सकता है आपको कोई लाइक फैकल्टी मिल जाए, कोई टीचर मिल जाए जो आपको यहाँ पर आंसर देता हुआ दिख जाए। फाइन, तो इस तरीके से जैसे यहाँ पर आप देखें मैथ्स टीचर जो है ना वो जेई मेंस एंड एडवांस के मैथ्स टीचर हैं और इन्होंने पूरा जो है ना चीज़ों को एक्सप्लेन करी है। और यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं क्या इन्होंने कुछ मेंशन किया हुआ नहीं, यहाँ पर तो इन्होंने नहीं मेंशन किया, मे बी अगर इनसे आंसर से लोग कन्विंस होंगे तो इनको अपवोट करेंगे। It's very similar to the like likes that we see on YouTube या फिर जो हम Facebook में देखते हैं, जहाँ पर लोग अगर आपके uh, चीज़ों से संतुष्ट होते हैं तो वहाँ पर वो लाइक करते हैं। It is very similar to the like, right, upvote जो होता है वो आपका। फाइन, तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे यहाँ पर किसी सोशल मीडिया स्पेशलिस्ट ने भी डाला हुआ है, राइट। लेट्स सी यहाँ पर एक डायरेक्टर हैं उन्होंने डाला हुआ है, लेट्स सी किसी ऑर्गेनाइजेशन के भी हो सकते हैं। फाइन, सो इस तरीके से आपको ना प्रॉपर एक प्रोफाइल के साथ जाना है और उसके बाद अपना आंसर जो है वो क्राफ्ट करके डालना है। तो इस तरीके से आप बहुत सारे क्वेश्चंस को ढूंढ सकते हैं और उसके लिए प्रॉपर, मैं अगेन बार बार यही बात आपसे कह रहा हूँ कि आपको आंसर ना बड़ा रिसर्च करके और वेल डिफाइन करके लिखना पड़ेगा। इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आपको यहाँ पर भी देखने को मिल जाएंगे। आप कॉपी पेस्ट मत करिए, एक ही क्वेश्चन हर जगह आपने जाकर चिपका दिया, कुछ चेंज आपको करना पड़ेगा, कुछ राइटिंग की टोन में आपको चेंज करना पड़ेगा। उसके अलावा अगर आपको लगता है कि इस टाइप के क्वेश्चंस कभी पूछे ही नहीं गए, मतलब कोई आपके निश में ऐसा क्वेश्चन है जो आपको लग रहा है कि ये तो लोग पूछ ही नहीं रहे, तो आप उसका क्वेश्चन बना सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर आप देख रहे हैं ना ऐड अ क्वेश्चन, तो आप उसका क्वेश्चन बनाकर खुद भी आप उसका आंसर दे सकते हैं first time. If people will be interested, वो लोग भी उसके नीचे जो आंसर्स हैं वो देंगे। तो इस तरीके से आप इंगेजमेंट ड्राइव कर सकते हैं, इस तरीके से आप मोर आई बॉल्स ड्राइव कर सकते हैं, लोग आपकी प्रोफाइल तक जाएंगे। And at the end of the day हमारा जो मेन मोटो है वो यही है कि लोग हमारी प्रोफाइल तक, ज़्यादा ज़्यादा लोग हमारी प्रोफाइल तक जाएं। जितना ज़्यादा हमें विजिबिलिटी मिलेगी उतना ज़्यादा चांसेस हैं कि हमारे लैंडिंग पेज वगैरह पर जो ट्रैफिक है वो डाइवर्ट हो। फाइन, उसके बाद जो हमारा फोर्थ पॉइंट है that is it can also appear in SERP, so you need to work on content aggressively. मतलब जितने ज़्यादा क्वेश्चंस का आप आंसर देंगे, जितने बेहतर तरीके से देंगे, उतना आपका जो कंटेंट बेस है ना quora के ऊपर वो बढ़ता जाएगा। एंड जब कभी आप गूगल के ऊपर भी कुछ सर्च करते होंगे, देखते होंगे कि quora के रिजल्ट्स भी वहां पर जो है वो शो करते हैं। जैसे अगर मैं यहाँ पर सर्च करूं, जैसे मैंने यहाँ पर एक क्वेरी मारी हुई है how to select best IIT coaching in India, fine. तो अगर आप यहाँ पर देखो तो ये देख रहे हैं आप quora के भी बहुत सारे आंसर्स जो है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। सो, अगर आप यहाँ पर कंटेंट डाल रहे हैं quora के ऊपर तो देयर आर हाई चांसेस कि आप यहाँ सर्च इंजन रिजल्ट पेजेस में भी रैंक कर जाएं, आपका आंसर जो है रैंक कर जाए। अगेन जो मेन चीज़ है वो ट्रैफिक ही है कि किसी भी सोर्स से आप लेकर आ रहे हो, the main thing is traffic, और उसी के थ्रू आपको जो कन्वर्जन्स हैं या जो लीड्स हैं वो आपको मिलेंगी। फाइन, एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, कई बार हम बहुत एग्रेसिव हो जाते हैं और हम ज़्यादा से ज़्यादा जो अपना कंटेंट है ना वो कमर्शियल इंटेंट या कमर्शियल क्वेश्चंस के ही अराउंड लिखते हैं। जैसे बेस्ट कोचिंग के बारे में कोई पूछ रहा है तो उसके बारे में हम लिखेंगे, बेस्ट इंस्टीट्यूट के बारे में कोई पूछ रहा है तो हम उसके बारे में लिखेंगे। हम जनरलाइज्ड जो चीज़ें हैं वो नहीं लिख रहे हैं, हम एक्चुअली लोगों की प्रॉब्लम नहीं सॉल्व कर रहे हैं, हम टॉप ऑफ द फनल की जो क्वेरीज होती हैं उसको नहीं कैटर कर रहे हैं। तो उस चीज़ का भी हमें ध्यान देना है। जैसे हमें इंफॉर्मेशनल जो क्वेरीज हैं, क्वेश्चंस हैं बेसिकली, उनको भी कैटर करना है, कमर्शियल्स को भी कैटर करना है। हमें मेक श्योर करना है कि हम top of the funnel, middle of the funnel और बॉटम ऑफ द फनल, तीनों ही फनल स्पेसेस के लिए हम लोग बेसिकली अपने जो कंटेंट है वो बनाएं। ऐसा नहीं है कि केवल और केवल हम बस कमर्शियल बनाए जा रहे हैं और हर जगह अपने जो लिंक्स वगैरह हैं वो हम जो है वो मेंशन करते जा रहे हैं, राइट। लोग मार्केटिंग कंटेंट से ज़्यादा ना इन्फॉर्मेशन चाहते हैं, तो आपका भी ये चीज़ होना चाहिए कि आप टॉप ऑफ द फनल वाली जो हमारे क्वेश्चंस हैं ना उनके लिए ज़्यादा से ज़्यादा आप कंटेंट बनाए। वही चीज़ मैंने लास्ट में भी यहाँ पर लिखी हुई है, फाइन। उसके बाद अगर मैं नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर आ जाता हूँ यहाँ पर, which is our sixth point, तो सिक्स्थ पॉइंट में आप देख सकते हो to get more views never focus on non relevant categories और general categories like politics and entertainment. मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है कि स्टार्टिंग में तो वो अपनी निश में रहते हैं, मतलब प्रॉपरली अपनी निश के क्वेश्चंस को आंसर कर रहे हैं, अपनी चीज़ों से भटक नहीं रहे, बट थोड़े टाइम बाद उनको लगता है कि मेरे क्वेश्चंस को, मेरे आंसर्स को बहुत ज़्यादा व्यूज़ नहीं मिल रहे हैं, मैं थोड़ा सा पॉपुलर नहीं हो रहा हूँ, तो वो काफ़ी जनरलाइज जो टॉपिक्स होते हैं ना उनकी तरफ चले जाते हैं, उनको आंसर करने चले। वहाँ आपको जो है हो सकता है कि आपके आंसर को विजिबिलिटी ज़्यादा मिल जाए, बट वो आपके निश की नहीं है, तो जो आपका पर्पस था lead generation वो नहीं फुलफिल होगा। अगर आपका पर्पस ज़्यादा व्यूज़ था तो वो फुलफिल हो जाएगा, बट व्यूज़ भी किनके लिए आ रहे हैं आपके, वो भी आप समझने की कोशिश करें, फाइन। तो अगर आप किसी एंटरटेनमेंट वाली पोस्ट है, कोई कंट्रोवर्सी वाली पोस्ट है, कोई पॉलिटिक्स वाला क्वेश्चन है, उसके नीचे जाकर अगर आप आंसर कर रहे हैं, इसका मतलब आप काफ़ी जनरलाइज्ड लोगों के बीच में जा रहे हैं, तो वहां पर अगर आप जा रहे हैं तो फिर आप निश ओरिएंटेड नहीं है, तो वहां से अगर आपको बहुत ज़्यादा व्यूज़ भी मिलते हैं तो क्या वो आपके काम के होंगे? नहीं, बिल्कुल नहीं, वो आपके काम के भी नहीं होंगे। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर, that is for the content, right. तो जैसे आपको क्या करना है, कुछ टिप्स हैं कंटेंट के रिलेटेड भी कि आपको लॉन्ग फॉर्म ऑफ कंटेंट लिखना है, छोटे-छोटे आंसर नहीं लिखने हैं आपको। अगर मैं आईआईटी कोचिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करता हूं तो थोड़े से लेंदी आंसर्स आपको लिखने हैं, जो, जो भी क्वेश्चन आप पिक कर रहे हो उसको 100% सेटिस्फाई कर सकें। आपको पॉइंटर्स लिखना है, वेल स्ट्रक्चर्ड कंटेंट होना चाहिए, क्यूरेटेड होना चाहिए, ऑर्गेनाइज्ड होना चाहिए। जहां कहीं भी फॉर्मेटिंग की जरूरत है उसको आप मेंशन करें, प्रॉपर कहीं पर बोल्ड करना है उसको करें। आप डेटा का इस्तेमाल करें, अगर आप चार्ट्स वगैरह का इस्तेमाल कर सकते हैं, नंबर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, वो आप चीज़ें वहां पर मेंशन करें, वो आपके आंसर को अच्छी तरीके से बैकअप प्रोवाइड करती हैं। आप इमेजेस का इस्तेमाल करें, आप लिंक्स का इस्तेमाल करें, आप रिसोर्सेज का इस्तेमाल करें। तो इस तरीके से आप lead generation के अराउंड जो है वो स्ट्रैटेजी बना सकते हैं, जिसकी फाउंडेशन अगेन मैं आपको बोलूंगा, इसकी फाउंडेशन जो है ना वो प्योरली कंटेंट के बेसिस पर है। कंटेंट के अलावा कुछ नहीं होने वाला है। मेजरली जो आपको फोकस करना है वो एक तो एग्रेसिव कंटेंट के ऊपर करना है, कॉन्टिन्यूअसली आपको कंटेंट डालना है, कॉन्टिन्यूअसली आपको रिलेवेंट क्वेश्चंस ढूंढते जाने हैं, कॉन्टिन्यूअसली आपको रिलेवेंट स्पेसेस के अंदर जाकर कंट्रीब्यूट करना है। ये सारी चीज़ें अगर आप करेंगे तो डेफिनेटली आपकी प्रोफाइल एक बेहतर lead generation का सोर्स बन जाएगी। मैंने जो एग्जाम्पल लिया वो थोड़ा सा आईआईटी कोचिंग के हिसाब से लिया। इस चीज़ को आप डिफरेंट डिफरेंट बिजनेसेस के हिसाब से भी अप्लाई कर सकते हैं। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.